में मैं आपसे तीन स्टूडेंट्स के डाउट मैं आपको इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। पहला डाउट यह है कि क्या सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा के बाद कर सकते हैं। दूसरा डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि क्या 12th PCB के बाद सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स कर सकते हैं कि नहीं। और तीसरा डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि स्कोप क्या है सिविल इंजीनियरिंग का। तो आज की वीडियो में मैं आपसे तीन डाउट क्लियर करने वाला हूँ। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं सिविल इंजीनियरिंग के ऊपर स्टूडेंट्स के जो डाउट होते हैं वो मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। अगर आपको सिविल इंजीनियरिंग के ऊपर कई और वीडियोस जाननी है तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि civil engineering after 12th PSB, यानी अगर आप 12th की क्लास आपने PCB में पास की है और आपका मन है कि आपको सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स करना है तो क्या आप इस कोर्स को कर सकते हो या नहीं। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि 12th PCB के बाद सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि PCB में आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिलते हैं और इसमें मैथमेटिक्स नहीं होता, जो कि इंजीनियरिंग करने के लिए काफ़ी अच्छी महत्ता रखता है। अगर आपने 12th क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट पढ़े हैं तभी आप सिविल इंजीनियरिंग कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। अगला दोस्तों स्टूडेंट्स का डाउट यह होता है कि सिविल इंजीनियरिंग आफ्टर डिप्लोमा, यानी अगर आपने डिप्लोमा किया है तो क्या आप डिप्लोमा के बाद सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स कर सकते हो या नहीं। इसका दोस्तों उत्तर है जी हाँ, आप डिप्लोमा के बाद सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स कर सकते हो। अगर आपने डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में तब आप बीटेक में लेटरल एंट्री के ज़रिए आप सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स कर सकते हो। तीसरा जो स्टूडेंट्स का डाउट यह होता है कि what is the scope of civil engineering, यानी सिविल इंजीनियरिंग का आखिर क्या स्कोप होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स है उसका जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड है, यानी इस कोर्स में काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं स्टूडेंट्स के लिए जो इस कोर्स को करना चाहते हैं। इस कोर्स में दोस्तों आपको डेवलपिंग, डिज़ाइनिंग, प्लानिंग, कैलकुलेटिंग और जहाँ तक मॉनिटरिंग सीखने को मिलती है। इस कोर्स का जो संबंध है वो बिल्डिंग्स, रोड्स, ब्रिजेस, डैम्स तक होता है। तो दोस्तों अभी मैंने आपसे इस वीडियो में सिविल इंजीनियरिंग के ऊपर स्टूडेंट्स के कुछ डाउट क्लियर किए हैं, लेकिन अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस सिविल इंजीनियरिंग के ऊपर आपको मिल जाएंगी। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।